target with Ramesh sir में स्वागत है। दैनिक नौकरी समाचार 14 मार्च। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, अड़सठ हज़ार का चयन निरस्त, अड़सठ सौ का चयन चयन निरस्त, अड़सठ सौ की जो चयन सूची थी वो निरस्त कर दी गई है। दोहरा आरक्षण को समाप्त कर दिया है कोर्ट ने और सुप्रीम कोर्ट तक ये लड़ाई जा सकती है। UP TGT PGT big news, NTA कराएगा CUET, UP board news, Punjab शिक्षक पात्रता परीक्षा निरस्त, अन्य शैक्षिक महत्वपूर्ण खबरें। इन सभी महत्वपूर्ण खबरों को हम लोग डिटेल से जानेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर चैनल पर नए हो और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। सबसे पहली महत्वपूर्ण खबर है और बिग ब्रेकिंग न्यूज़ है और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर के कल कल लंबित कोर्ट कोर्ट ने कल लंबित जो ऑर्डर था उसको जारी कर दिया। शिक्षक पात्रता परीक्षा अड़सठ सौ का चयन रद्द कर दिया गया। हाई कोर्ट का आरक्षण दुरुस्त करने का आदेश है। सूची में सुधार के लिए तीन माह का समय दिया गया है और चयनित अभ्यर्थियों को राहत भी दी गई है कि कोर्ट ने कहा है कि ऐसे सहायक अध्यापक जो वर्तमान समय में कार्यरत हैं, चयन सूची को संशोधित किए जाने की प्रक्रिया अपनाए जाने तक उनकी सेवा में किसी प्रकार का कोई हस्तक्षेप न किया जाए। साफ किया गया है कि आरक्षित श्रेणी में जिन अभ्यर्थियों ने पैंसठ प्रतिशत या अधिक उससे अधिक अंक प्राप्त किए हैं उन्हें आरक्षित श्रेणी में ही रखा जाए। उनहत्तर हज़ार की जो सूची है वो रद्द नहीं है। कोर्ट ने उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की चयन की सूची रद्द नहीं की है, बल्कि आरक्षण के मुताबिक इसे पुनर्निरीक्षित यानी फिर से जांच करके करने के आदेश दिए हैं। अदालत ने कहा है कि साफ कहा है कि आरक्षण के किसी भी हालत में आरक्षण भी किसी भी हालत में पचास फीसदी से अधिक ना हो। ऐसे में उनहत्तर हज़ार चयनित शिक्षकों की सूची में बदलाव संभव है। कई की नौकरी में संकट भी है। इसको भी मैं अभी बताऊंगा, पहले थोड़ा सा आपको डिटेल में चीज़ें बता देता हूँ। उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती का मामला है ये। उनहत्तर हज़ार शिक्षक उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती में आरक्षण प्रक्रिया का ठीक से पालन न किए जाने पर एक जून 2020 को जारी चयन सूची को हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ ने तीन माह में तीन माह में तीन माह का समय दिया गया संशोधित करने का आदेश दिया है। न्यायमूर्ति ओम प्रकाश शुक्ला की एकल पीठ ने सवा सौ याचिकाओं को अपना आदेश पारित करते हुए कहा कि आरक्षित वर्ग के अतिरिक्त अड़सठ सौ अभ्यर्थियों को पाँच जनवरी 2022 को जारी चयन सूची को भी खारिज कर दिया। इस सूची को यह कहते हुए चुनौती दी कि इससे बिना किसी विज्ञापन के जारी किए किसी विज्ञापन के जारी किए किया विज्ञापन के जारी किया गया था। याचियों की तरफ से कोर्ट को बताया गया कि उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में आरक्षण नियमावली को ठीक से पालन नहीं किया गया है। इस कारण आरक्षित वर्ग में चयनित अट्ठारह हज़ार नौ सौ अट्ठासी अभ्यर्थियों को जारी कट ऑफ में पैंसठ प्रतिशत से भी ज़्यादा अंक प्राप्त करने के बावजूद सामान्य श्रेणी की सूची में शामिल नहीं किया गया।
और जो उन्नीस हज़ार लगभग सीटें थी, इनमें पैंसठ प्रतिशत से भी अधिक या पैंसठ प्रतिशत का अंक पाने के बावजूद भी उनको आरक्षित श्रेणी में रखा गया, उनको सामान्य श्रेणी में चयनित नहीं किया गया, शामिल नहीं किया गया। इसकी इनकी नियुक्ति प्रक्रिया को आरक्षण आरक्षित श्रेणी में ही पूरा कर, कर दिया गया, जो आरक्षण नियमावली का उल्लंघन है। इससे आरक्षित श्रेणी के अन्य अभ्यर्थियों का चयन नहीं हो सका। इसी को लेकर दाखिल याचिका में चयन सूची को इस आधार पर चुनौती दी गई कि आरक्षित श्रेणी के उन अभ्यर्थियों को भी आरक्षित श्रेणी में ही जगह दी गई है जिन्होंने आरक्षित जिन्होंने अनारक्षित के लिए तय कट ऑफ और मार्क्स प्राप्त किए हैं, जबकि अनारक्षित अभ्यर्थियों को याचियों ने कहा आरक्षित अभ्यर्थियों की याचिकाओं में कहा गया है कि अब आरक्षित वर्ग के उन अभ्यर्थियों को गलत तरीके से अनारक्षित वर्ग में रखा गया जिन्होंने टीटी व सहायक शिक्षक पात्रता परीक्षा में आरक्षण का लाभ ले चुके ले लिया था। एक बार आरक्षण का लाभ लेने के बाद अनारक्षित वर्ग में अभ्यर्थियों का चयन किए जाने को विरुद्ध विधि विरुद्ध बताया गया था, जबकि दो याचिकाओं में आरक्षित वर्ग के अड़सठ सौ देखिए यहाँ पे जो जैसे जो ओबीसी में चयनित हो गया है, टी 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 और सुपर टी में लाभ ले लिया है, तो वो उसको आरक्षित श्रेणी में ही रखा जाए, उसको सामान्य श्रेणी में ना रखा जाए, क्योंकि अगर सामान्य श्रेणी में रखा जाता तो, तो एक ही बार आरक्षण का लाभ मिलेगा, अगर फिर आरक्षित श्रेणी में रखा तो डबल दोहरा लाभ मिल जाए। इसी को लेकर के शासन ने आपत्ति जताई और वो चयन सूची रद्द कर दी है। और अड़सठ सौ अभ्यर्थियों को पाँच जनवरी दो हज़ार बाईस को चयन सूची को चुनौती दी गई थी। कोर्ट ने निर्णय में कहा कि टीटी में आरक्षण का लाभ लेने वाले किसको सामान्य श्रेणी का कट ऑफ मार्क्स पाने पर अनारक्षित वर्ग में रखा जाना सही है, अनारक्षित वर्ग में रखा जाना जब क्योंकि टीटी एक अभ्यर्थी अभ्यर्थी को सिर्फ सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा में भाग लेने के लिए उपयुक्त बनाता है। फिलहाल पूरी प्रक्रिया रद्द कर दी गई है, तीन महीने का समय दिया गया है। जो चयनित अभ्यर्थी हैं, जो नौकरी कर रहे हैं, उन पर भी उनको हस्तक्षेप करने के लिए मना किया गया है। परंतु अब जो छात्र हैं इसमें दोहरा लाभ नहीं मिले आरक्षण का, इसको लेकर के सरकार ने आपत्ति, कोर्ट ने इसको लेकर खारिज किया। जिन लोगों को अब ये होगा कि जो छात्र पैंसठ प्रतिशत अंक पाए हैं या उससे अधिक पाए हैं वो अनारक्षित श्रेणी में ही रखे जाएंगे, और जो इससे कम हैं और अब और ये भी है कि ओबीसी के जो छात्र हैं जो अनारक्षित वर्ग में श्रेणी में सेलेक्ट हुए थे वो अब आरक्षित वर्ग में जाएंगे, जिससे फिर से चयन सूची बनेगी और सीटें जितनी थी कुछ लोग इसमें बाहर भी हो सकते हैं आरक्षित वर्ग के। तो ये लंबी लड़ाई चलने वाली है, क्योंकि अब जो है अब ये डबल बेंच में भी छात्र जाएंगे और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट तक की लड़ाई जा सकती है। फिलहाल ये बड़ा उलटफेर हुआ है। तो ये रहा फिलहाल उनहत्तर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर के पूरा मैंने डिटेल में बता दिया है। बाकी आप लोग कमेंट करें जो भी पूछना है। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है UP TGT PGT news को लेकर के। UP TGT PGT news को लेकर के है। टीजीटी UP TGT PGT में छात्रों ने निदेशालय का घेराव किया। टीजीटी पीजीटी अभ्यर्थियों ने सोमवार को माध्यमिक शिक्षा निदेशालय का घेराव किया। अभ्यर्थी राहुल शुक्ला ने बताया कि अब तक उन्होंने विद्या उनको विद्यालय आवंटित नहीं किया गया। रिक्त पदों की संख्या निदेशालय ने जारी कर दी है, जिसमें 2021 के करीब 1400 और 16 के 900 पद रिक्त हैं। इस संबंध में न्यायालय ने अभ्यर्थियों के पक्ष में निर्णय दिया है। इस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। हमारी मांग है कि काउंसलिंग करवा कर विद्यालय आवंटित किया जाए। निदेशक माध्यमिक शिक्षा महेंद्र देव ने अभ्यर्थियों से मुलाकात की और उन्हें बताया कि इस मामले में शासन द्वारा निर्णय लिया जा चुका है। जल्द ही अधियाचन कर सकारात्मक निर्णय लिया जाएगा। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है NTA. NTA कराएगा CUET और UP board news. NTA जो है अब नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ही CUET कराएगी। 30 मार्च तक आप लोग आवेदन भर सकते हैं। जर्नल टेस्ट में देने होंगे सिर्फ 50 प्रश्नों के जवाब। 1 से 3 अप्रैल के मध्य संशोधन कर सकेंगे। 17 लाख मार्कशीट डिजिटल लॉकर के अप, पर अपलोड की जाएंगी, जिससे सुरक्षा बनी रहेगी। और इलाहाबाद विश्वविद्यालय इसके संगठक कॉलेजों में स्नातक में प्रवेश कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस जो टेस्ट है के जरिए होगा और यह टेस्ट अब NTA यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी कराएगी। अगली महत्वपूर्ण सूचना UP BOARD को लेकर के है। UP BOARD UP BOARD को लेकर के UP BOARD में 1 लाख से अधिक परीक्षक जांचेंगे 3.14 करोड़ उत्तर पुस्तिकाएं। प्रदेश में बनाए गए दो सौ अट्ठावन मूल्यांकन केंद्र। प्रयागराज में परीक्षकों का प्रशिक्षण 15 को। इग्नू में प्रवेश की परीक्षा 20 मार्च तक बढ़ी है, तो आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। एई सबसे पहले उसके बाद बात कर लेते हैं पंजाब पात्रता को लेकर। पंजाब में शिक्षक पात्रता परीक्षा रद्द कर दी गई है। 2 प्रोफेसर निलंबित कर दिए गए। पंजाब सरकार ने विवादों में आई राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा रद्द करने के साथ गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर के कंप्यूटर साइंस विभाग के प्रोफेसर डॉक्टर हरदीप सिंह व इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नोलॉजी विभाग के प्रोफेसर डॉक्टर रविंद्र सिंह साहनी को निलंबित कर दिया गया। परीक्षा करवाने की जिम्मेदारी जीएनडी यूनिवर्सिटी के पास थी। अब यह परीक्षा नए सिरे से कराई जाएगी। परीक्षा देने वाले अभ्यर्थियों से कोई अतिरिक्त फीस नहीं ली जाएगी। सरकार ने पूरे मामले की जांच करने के लिए एक कमेटी का गठन कर दिया है। पंजाब राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा 2 की सामाजिक शिक्षा विषय का आयोजन रविवार को हुआ था। ऐसी कोई परीक्षा हो जो रद्द ना हो, कैंसिल ना हो और वो उसका पेपर लीक लीक ना हो, धांधली ना हो, ऐसा कभी अब मतलब एक चलन बन गया है। अगली महत्वपूर्ण सूचना है वो है अन्य शैक्षिक महत्वपूर्ण सूचना में ये है A E C L A S में निकली भर्ती 400 पदों पर है। सिक्योरिटी स्क्रीनर के पद पर यह रिक्त पदों की भर्ती है और न्यूनतम आयु सीमा जिसकी सत्ताईस है वो भर सकता है। आयु गणना उन्नीस मार्च दो हज़ार तेईस के अनुसार की जाएगी। पात्रताएं हैं, उम्मीदवार के पास मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय किसी भी स्ट्रीम में ग्रेजुएशन होना चाहिए। स्टाइपेंड पंद्रह हज़ार रुपये आपको दिया जाएगा। स्टाइपेंड टाइप की ये भर्ती है। चयन के लिए शॉर्ट लिस्टिंग प्रक्रिया लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। लिखित परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद अभ्यर्थियों को इंटेलिजेंस इंटरेक्शन दस्तावेज सत्यापन के बाद लिए बुलाया जाएगा। कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर उम्मीदवारों की तीन वर्ष के लिए अवधि के लिए नियुक्ति की जा रही है। आवेदन की तिथि बीस उन्नीस मार्च दो हज़ार तेईस तक है। आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आप, आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन का जो जो शुल्क है वो सात सौ पचास रुपये है। इसकी जो आधिकारिक वेबसाइट है आप लोग देख लीजिए, ये है W W W dot A A I C L A S dot A E R O. ये आए, इस पर जाके आप लोग विजिट कर सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं जो लोग इंटरेस्टेड हैं। तो ये रही कुछ महत्वपूर्ण खबरें जो विभिन्न रोजगार समाचार पत्रों पर छाई हुई और सभी छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है। चैनल पर नए हो तो फिर से मैं आग्रह करूंगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।